हेलो फ्रेंट्स में हूँ मानसा आप सभी का मेरे चानल में रिदेपुर्वक स्वागत है तो कल के व्लोड में आपके इतने अच्छे कमेंट्स है सच में मैं बहुत ज़ादा खुश हूँ क्योंकि आपके वज़े सही मैं व्लोड को कंटिनुई पा रही हूँ और बस यही प्यार मुझे हमेशा मिलता रहे यही मैं आशा करती हूँ और यहाँ पे देखो सुबह का टाइम हो रहा है और बाहर का जो भी काम होता है तो वो मैं करने लगी हूँ और रात को बारिश हो गई थी तो इसलिए मौसम देखो कितना अच्छा लग रहा है बारिश होने के बाद भी दुपहर के टाइम पे थो थोड़ी बहुत गर्मी तो हो रही है और यहाँ पे देखो मैंने कल ही अच्छे से पानी से साफ किया था और आज बारिश के वज़े से देखो फिर से इतना सारा कच्रा जैसा जमा हो गया है और यह जो चूना है बारिश होने से गिरती रहती है तो इसलिए और उसते ना मतलब उसच्छ्णे को हम अच्छे से क्या मूलते साफ नहीं कर सकते जाडू से अगर पानी से करना है तो बहुत ज़ादा पानी लग जात तो इसलिए मैंने सिर्फ जाडू किया है और यहाँ पे भी कच्रा जमा हो गया है तो उपर से पत्ते वगेरे होते हैं तो बारिश के वज़े से वो पूरा कच्रा गिरने लगता है और वाशिक मिशन में मैंने कल कपड़े डालेते लेकिन पता नहीं मशिन को क्या हुआ है यह आन ही नहीं हो पाया है तो इसलिए कपड़े उसी में रखे हुए थे और रात में बारिश हो गई ना तो बारिश के पानी वाशिक मिशन में चले गए है और पानी के साथ कच्रा भी चला गया है तो इसलिए पूरे कपड़ों में थोड़ा बहुत कालापन जैसा कुछ कच् मैंने कल बहुत जादा ट्राइ किया है लेकिन फिर भी मुझसे हो नहीं पाया है और उस टाइम पे हस्बेंट भी गर पे नहीं थे और वो आते रात हो गया था इसलिए फिर वैसे ही रख दिया है कपड़ों को और आज मुझे डालना है और पता नहीं बारिश होने की चांसे भी थे लेकिन फिर भी गीले कपड़े है न इन्हें डालना भी जरूरी है तो ये दिख रहा है न इस तरह से कच्रा पूरा इसमें गिर गया था और मशिन का न हमने बहुत दिनों से यूज नहीं किया है शायद इसलिए वो आन नहीं हो पा रहा था लेकिन जैसे तैसे पता नहीं उन्होंने क्या किया वो आन हो गया है और सच बताओ तो मैं डर ही गई अगर ये पूरी तरह से काम ही नहीं कर पाता तो क्या होता लेकिन अभी फिलहाल के लिए तो ये चल रहा है ये एक अच्छी बात है और देखो किराई के घर में रहने से थोड़ी बहुत और यहाँ पर देखो बारिश होने से मेरी मुसीबते और भी जादा बढ़ जाती है अगर बारिश जादा होने लगती है तो पूरे कमरों में पानी टपकता रहता है और उपर से आंगन का काम तो वो तो बहुत ही जादा होता है तो देखो कल ही मैंने अच्छे से पानी से स ले जाओ बहाद तो हमारा खुद का गर है कैसे भी रहो अपना गर अपना होता है और यहाँ पे न हम कुछ कर नहीं सकते मतलब कुछ भी करना चाहा तो फिर ओनर का पर्मिशन लेना पड़ता है उनसे बार-बार पूछना पड़ता है तो इसलिए न छोटा सा भी गर हो तो अ अंदर बनाने के लिए लेकिन फिर भी न देखो इस तरह से कभी काम करकर के न मैं तो ठक जा रही हूँ और बातों बातों में देखो हम आज न हमारे चाचा जी के घर जा रहे है तो वो बताना तो मैं भूली गई हूँ तो बस जल्दी जल्दी काम निप्टा के हम आ गए ह तो यहाँ पे बहन का इंतजार कर रहे है सैन्वी और ये कुछ देर बाद आने वाले है क्योंकि सैन्वी अभी तक तयार नहीं हुई थी तो इसलिए पहले हम दोनों चेले आये हैं और बहन तो मेरा ही इंतजार कर रही थी और मुझे पूरा काम निप्टा के तयार होके आन सबेख़ी में थोड़ा देर हो गया है तो इस गाव में ना हमारे दोनों चाचा रहते हैं और च्छोटे चाचा के घर का आज ग्रह प्रवेश है तो वही हम जा रहे हैं बहुत दिनों के बाद उन्होंने अपना खुद का घर बनाया है तो अच्छा लग रहा है मतलब खु लोगों को ही बुलाया है और यहाँ पे देखो कैशोरी कैसे मूँ बना रही है तो वही मैं बता रही थी और बहुत दिनों के बाद इस तरह से हम सबी लोग मिलके जा रहे हैं तो इसलिए बच्चे भी खुश हो गए है और यहाँ पे देखो हम पहुच गए है और पूजा भ तो हमारा यहाना जादातर अग्रह प्रवेश के दिन सत्यनारेंट जी का पूजा तो करते ही है मतलब जादातर लोग करते हैं लेकिन किसी किसी के घर में ये पूजा नहीं होता है और यहाँ पे देखो चाचा जी के घर में भी पूजा हुआ है और कितने अच्छे से सजाया ह तो इसे देखते ही एक अलग फीलिंग आ जाती है मतलब मुझे तो अच्छा लगता है और बस यहाँ पे पूजा और जो भी कारेक्रम होते है वो तो कंप्लीट हो चुके है हमारे आने से पहले ही हो चुके है और यहाँ पे देखो चाची सभी को प्रशाद दे रही है अगर पंडित जी होते तो वही सभी को टीका लगा के फिर प्रशाद देते है लेकिन हम लेट हो गए न तो इसलिए पंडित जी चले गए है और ये इलो साड़ी में है न ये छोटी वाली चाची इनका ही ग्रह प्रवेश है और पिंक कलर की साड़ी में जो है वो बड़ी वाली चाची और इनका घर भी बस नजदी की है मतलब यू कहू तो बागल में ही है और अभी सभी को पहले तो टीका चंदन लगाने के बाद फिर प्रशाद देती है हमारे यहाद तो हर पूजा में टीका लगाना जरूरी होता है और लड़कियों को टीका और गालों में चंदन लगाना अगर लड़के हो तो सिर्फ टीका लगाते है कुमकुम से तो ये तो हर गुजा में होता ही है और पैरों में हल्दी भी लगाया जाता है तो बस यहाँ पे सभी को टीका लगा देती है तो जो भी आते है ना घर में सभी को टीका लगाया जाता है अगर पापा का तब्यत ठीक होता तो मा और पापा भी चले आते लेकिन अभी फिलहाल उनकी तब्यत ठीक नहीं है मतलब पहले से तो अच्छा है लेकिन फिर भी बाहर चलना फिरना नहीं हो पा रहा है तो इसलिए वो लोग नहीं आये हैं और इस पूजा में जो प्रशाद बनता है न वो इतना स्वाधि और ये हमारी बड़ी मा आप जानते ही होगे शायद मैंने एक वीडियो में इनको दिखाया था तो सबसे बड़ी मा है और ये हमारी नानी है ये लो सारी में जो जा रही है न और यहाँ पे न सभी लोग सैन्वी के लिए पूछ रहे थे उसने तो कहा सिर्फ पाच मिनट मे में आओंगी करके लेकिन पाच मिनट नहीं आदा गंटा लग गया है आपको तो पता ही है लड़किया तैयार होने में थोड़ा टाइम लग जाता है लेकिन अभी तक सैन्वी नहीं आई थी मैं तो बार-बार उसे फोन लगा रही थी बस यही कह रही थी कि पाच मिनट में आऊंगी पाच मिनट में आऊंगी लेकिन पाच मिनट तो नहीं आदा गंटा लग गया है और यहां आने के बाद ना गुसा होने लगी क्योंकि वो कह रही थी कि आटो के पास ही हम रुख जाए वो आने के बाद सभी मिलके हम आटो से ही यहां पे आ जाते लेकिन हम नहीं ग्रह प्रवेश तो सुबह चार या पाच बजे हुआ था उस टाइम पे तो नहीं आते लेकिन पूजा के टाइम पे तो आ ही जाते अगर दिन भर बारिश होती रहती तो और भी जादा मुश्किल होता और यहाँ पे देखो यह छोटी सी लड़की कितनी क्यूट है ना तो ब यह यह मेरे पास आ रही थी बस उसे फोन में कुछ गेम खेलना था तो इसलिए फिर मेरे पास आके बैठ गई तो देखो कितनी प्यारी लग रही है ना और देखो सभी लोग थोड़ी देर यहाँ पे बैठते हैं फिर बात में खाना खाके कुछ देर बाद फिर हम घर और मेरे चानल में कोई नए हो और अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कीजेगा